दो दिन पहले 45 से ज्यादा बिना परीक्षा कराए IAS बनाकर ज्वाइंट सेक्रेटरिएट, सेंट्रल सेक्रेटरिएट बनाने की तैयारी की जा रही है। देश के साथ सरासर धोखा है और देश के साथ इससे बड़ी बेईमानी और कुछ नहीं हो सकता है।
The live tv, sach sabse age.
अभी दो दिन पहले अखबारों में एक विज्ञापन ऐसा छपा जिसने हंगामा खड़ा कर दिया। मोदी सरकार की तरफ से दिया गया ये विज्ञापन ऐसा था जिसने राजनीति को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, राजनीतिक जो आ, कह लीजिए भूचाल सा आ गया, और उसकी वजह थी मोदी सरकार की तरफ से जारी किया हुआ एक विज्ञापन। वो विज्ञापन यह है जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जिसको अखबारों में दिया गया, देश भर के अखबारों में यह विज्ञापन आया, और यह विज्ञापन किसी और चीज के लिए नहीं था। ये विज्ञापन उस उन पदों के लिए था जिस पर बहुत मुश्किल से मेहनत करके, बहुत ही मुश्किल परीक्षा देके UPSC की IAS आईपीएस चुनकर आते हैं, और उसके लिए मोदी सरकार ने लेटरल एंट्री का दरवाजा खोला कि आप कोई भी हो, एग्जाम दीजिए, इसका इंटरव्यू दीजिए, एग्जाम मत दीजिए, इसका इंटरव्यू दीजिए, और हमें अधिकार है, हम आपको चुन सकते हैं बिना UPSC की या कोई भी परीक्षा दिए हुए। मतलब आप कहीं पर भी आप काम कर रहे हैं, किसी भी प्राइवेट कंपनी में, बड़े-बड़े उद्योगपतियों की कंपनी में आप काम कर रहे हैं, उनके बहुत महत्वपूर्ण लोगों में से एक हैं आप, लेकिन अगर चाहते हैं सरकार के लिए काम करना, सेक्रेटरी जैसे पदों के ऊपर आके बैठना, ज्वाइंट सेक्रेटरी जैसे पदों पर आके बैठना, तो आइए, आपका स्वागत है, हम आपका इंटरव्यू लेंगे, हमें सही लगेगा तो हम किसी और से नहीं पूछेंगे, बल्कि मोदी सरकार खुद आपको ले लेगी और चयनित कर लेगी। लगभग हर मंत्रालय के लिए नियुक्तियां निकाली गईं। अब ये लेटरल एंट्री का जो दरवाजा खुलता है तो साफ तौर के ऊपर सबका ही आरोप है कि ये संघ के जैसे जो लोग हैं उनको लाने का, या जो इनके चुने हुए उद्योगपति हैं उनके कर्मचारियों को लाने का काम करने वाले हैं, क्योंकि ऐसा इन्होंने पहले भी किया है। अब यहां विवाद पूरा लेटरल एंट्री का क्या है वो समझना जरूरी है। लेटरल एंट्री सबसे पहली चीज तो यह है, सरकार जिसको चाहे अपनी मर्जी से IAS आईपीएस की जगहों के ऊपर बैठा सकती है, खासतौर पर IAS के पदों के ऊपर। बड़े-बड़े मंत्रालयों को संभालने, संभालने का काम किया, दिया जा सकता है, इनको दिया भी जा रहा है, जिससे कि एक बड़ा सवाल खड़ा होगा कि किस तरह के लोग आएंगे, किसके लोग आएंगे। जो पहले देखा गया है कि बड़े-बड़े जो दो उद्योगपति हैं उनके कर्मचारी आके सरकारी ज्वाइंट सेक्रेटरी और सेक्रेटरी के पदों के ऊपर बैठे। अब यहां पर लेटरल एंट्री को लेके बहुत सारी चीजें कही जा रही हैं, बहुत सी बातें कही हैं। सबसे पहले इसकी आप रूपरेखा समझ लीजिए कि लेटरल एंट्री का कानून जो, जो योजना की बात आई सबसे पहले आई थी, ये मनमोहन सिंह सरकार में प्रस्ताव के रूप में। अब मनमोहन सिंह जी के सर-, सरकार में जब 2005 में लाया गया तो स-, केंद्र की सरकार जो तत्कालीन उस वक्त मनमोहन सिंह सरकार थी, उन्होंने इसको रोक दिया, उन्होंने इसको पास करने से मना कर दिया, मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद 2010 में ये फिर से प्रस्ताव के रूप में आया कांग्रेस यूपीए सरकार में कि लेटरल एंट्री के हम दरवाजे खोल सकते हैं, अगर, अ, जो जरूरत है ऐसे हम लोगों को ला सकते हैं, लेकिन फिर से मनमोहन सिंह जी की सरकार ने इसको मना कर दिया। 2016 में जब मोदी सरकार बन चुकी थी तब इन्होंने एक कमेटी बनाई और उस कमेटी ने हरी झंडी दे दी लेटरल नियुक्तियों को। अब लेटरल नियुक्तियां किस लिए नुकसानदेह हैं वो आप इससे समझ सकते हैं कि खुद चिराग पासवान जो बीजेपी के ही अलायंस पार्टनर हैं, उन्होंने साफ कह दिया है कि हम इसको नहीं मानते हैं। ये न्यूज़ 24 ने उनका बयान छापा है। मैं और मेरी पूरी स्पष्ट राय रखती, मेरी पूरी पार्टी स्पष्ट राय रखती है कि सरकारी कोई भी नियुक्तियां हो उसमें आरक्षण के प्रावधानों को ध्यान में रखकर करना चाहिए। मैं खुद सरकार का हिस्सा हूं और इसे सरकार के समक्ष रखूंगा। इसी को लेकर राहुल गांधी जी तो निरंतर कह ही रहे हैं और एक सरदार सेना के अध्यक्ष हैं उन्होंने डॉक्टर आर एस पटेल, उन्होंने भी इस पर अपनी आपत्ति दर्ज कराई है। ये तमाम लोग जो आरक्षित वर्ग की आवाज उठाते हैं उससे हैं, तो इनको भी आप सुन लीजिए कि ये क्या कह रहे हैं।
देश का सबसे बड़ा नुकसान अब अनुभवहीन तथाकथित आरएसएस के एजेंट लोगों को देश के केंद्रीय मंत्रालयों के सचिव के रूप में रखा जा रहा है। मतलब साफ है कि सरकार भाजपा की आज है तो आरएसएस के लोगों को भर दिया जाए, कल भाजपा की सरकार नहीं रहेगी तो भी ये सचिव काम करते रहेंगे, यानी देश का बंटा धार करते रहेंगे। यह सीधे देश के साथ धोखा है। एससी, एसटी, ओबीसी और मुसलमानों के लोगों, आप सबसे भी सवाल है, आपके अधिकारों पर और देश में डाका डालने की जो साजिश मोदी सरकार द्वारा किया गया है, पुनः फिर दो दिन पहले 45 से ज्यादा बिना परीक्षा कराए IAS बनाकर ज्वाइंट सेक्रेटरिएट, सेंट्रल सेक्रेटरिएट बनाने की तैयारी की जा रही है। देश के साथ सरासर धोखा है और देश के साथ इससे बड़ी बेईमानी और कुछ नहीं हो सकता है। सरदार सेना आंदोलन की तैयारी कर रही है, पूरे देश में आंदोलन करने की तैयारी हो रही है। हम मोदी सरकार के इस मंसूबे को पास नहीं होने देंगे।
अब ये तमाम जो ये संस्थाएं हैं, जो संगठन है, उनकी आपत्ति है क्योंकि इसमें आरक्षण रखा नहीं गया है, आरक्षण की कोई, कोई इसमें जो सीट्स हैं वो मुकर्रर नहीं की गई हैं। अब इस सबको लेकर विवाद खड़ा हुआ है क्योंकि इससे पहले कई सारे जो आ, ये कह लीजिए कि सवर्ण वर्ग से आने वाले लोग हैं जो भाजपा के नेताओं के रिश्तेदार हो सकते हैं, क्वाइट अ पॉसिबिलिटी, उनको लिया गया है। इससे पहले लगभग लगभग अभी 45 नियुक्तियां शायद निकाली गई हैं और पहले तिरसठ लोगों को रखा गया है। सुरेंद्र सिंह राजपूत जी को सुन रहा था मैं कांग्रेस के तरफ से, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी। उन्होंने कहा कि भाई अगर हम लाए तो बहुत एक दो तीन लोगों को लेकर आए कांग्रेस की सरकार में, चलिए पांच सात लोगों को ले आए, लेकिन वो तमाम काबिल लोग थे। भारतीय जनता पार्टी नोबेल लॉरेट्स को लेकर आए, भारतीय जनता पार्टी कोई बड़े वैज्ञानिक को लेकर आए, भारतीय जनता पार्टी कोई यूनिवर्सिटी के बड़े नाम को लेकर आए, समझ में आता है। लेकिन दो उद्योगपतियों के कर्मचारियों को लेकर आ रही है ये सरकार, तो ये बड़ा चिंता का विषय खड़ा हो जाता है यहाँ पर, और ये चिंता का विषय बन जाता है कि आखिर मंशा क्या है। और उनको वो विभाग दिए जा रहे हैं जिसमें हमारे पोर्ट्स हैं, जिसमें हमारी जमीनें हैं, जिसमें एयरपोर्ट्स हैं, इन तमाम चीजों को, जिनमें माइंस हैं, इन तमाम विभागों को क्यों इस तरफ दिया जा रहा है, ये बड़ा सवाल है। राहुल गांधी जी ने तो कहा ही, न्यूज़ 24 ने छापा है कि लेटरल एंट्री दलित, ओबीसी और आदिवासियों पर हमला है। बीजेपी का राम राज्य का ये विश्वन विध्वंसकारी वर्जन संविधान को नष्ट करना और बहुजनों से आरक्षण छीनना चाहता है। आप खुद सोचिए कि ये हो क्या रहा है, आखिर ये किस लिए किया जा रहा है, ऐसा क्यों किया जा रहा है, किसको फायदा पहुंचाना है जिसकी वजह से आरक्षण को निकाल दिया गया है। इसमें से बिना UPSC की परीक्षा के लोगों को लिया जा रहा है। एक आम नागरिक की तरह आप सोचिए, क्या ये सही है? क्या ये सही है जो किया जा रहा है? क्या इसके ऊपर आप सही समझते हैं? आप भी सहमति रखते हैं कि आप जिसको चाहिए उठाइए, बिना परीक्षा के ले लीजिए, नौकरी दे दीजिए, हर मंत्री अपने रिश्तेदारों को दे देगा भविष्य के में, में नौकरियां इस तरह की, वो भी सरकार की, सरकार की इतने बड़े पदों की नौकरियां जो डिसीजन मेकिंग पोजीशंस होती हैं। आप खुद सोचिए कि नुकसान किसका होगा। ये आज विवाद के रूप में देखा जा रहा है, विपक्ष के मुद्दे को आ, का नाम इसको दिया जा रहा है, लेकिन ये जनता से जुड़ा मुद्दा है कि ये कैसे संभव है, किसका अधिकार मारा जा रहा है, किनको बैठाया जा रहा है, कितनों के अधिकार इनसे खत्म करवाए जाएंगे, ये बड़ा सवाल है। इस वीडियो को आगे बढ़ाइएगा, लोगों को जागरूक कीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप्स होंगे आपके पास, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स होंगे, वहां जरूर शेयर कीजिएगा ताकि लोग जागरूक हों और लोगों को पता चले कि उनके भविष्य वर्तमान से कैसे खेला जा रहा है और इस सब में सरकार की कैसी योजना सामने आई है। जय हिंद, जय भारत।
The live TV, sach sabse age.